में तो भैया छोड़ो, वहां पे आओ, राष्ट्रीय लोकदल आपका स्वागत करेगा।
Thank you, बहुत शुक्रिया आपका। वीरेंद्र जी भी हमारे साथ परिचर्चा में शामिल हो गए। वीरेंद्र जी, पिछले 48 घंटे बड़ी रोलर कोस्टर टाइप की राइड चल रही है निकाय चुनाव को लेकर, और यह OBC रिजर्वेशन स्कैंडल बड़ा गंभीर होता जा रहा है। आयोग का भी गठन हो गया, सरकार सुप्रीम कोर्ट भी चली गई है। क्या आप ये पता कर पाए कि किन बिंदुओं को लेकर सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट में जो एसएलपी हुई है उस पर जो जानकारी आ रही है उसमें सिर्फ इतनी बात है कि सुप्रीम कोर्ट को ने सूचित किया, सुप्रीम कोर्ट का सरकार ने, कि हमने आयोग बना दिया है, लेकिन हाई कोर्ट के जो फैसला था उसमें कहा गया था कि आप निर्धारित समय पे चुनाव कराएं 31 जनवरी तक, उसके लिए कोर्ट गई है सरकार। बाकी आयोग का गठन कर दिया है और सरकार ने ये प्रे किया है कि जब इसकी रिपोर्ट आ जाएगी और आरक्षण हम लागू कर देंगे तब हम चुनाव कराना चाहते हैं। कुल मिलाकर बात इतनी है। हाईकोर्ट ने कहा था कि आप तुरंत चुनाव कराइए, बस इसी एक बिंदु पर ऐसा लगता है कि वहां पर सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा सरकार को। दूसरी बात यह है कि चुनाव तो देखिए आज नहीं होगा, एक साल बाद होगा। ये जो आपने बताया कि आज हम दिसंबर में जहां खड़े हो सकता है कि अब निकाय का चुनाव अगले साल दिसंबर तक हो या उससे एक आध महीना आगे पीछे हो जाए, तो ये निकाय चुनाव ने विपक्ष को एक बहुत बड़ा हथियार दे दिया बैठे बिठाए, और इस छीछा लेदर के पीछे ब्यूरोक्रेसी, वकीलों की फौज और तमाम न्याय विभाग, एलआर, ये सब जिम्मेदार हैं जो सरकार को सलाह देते हैं, प्रमुख सचिव जिम्मेदार हैं, जिन लोगों पर कार्रवाई कुछ होनी चाहिए थी, जिनके ऊपर लाखों रुपया सरकार का खर्चा होता है। आते इतने दिन लंबी बहस चली और वो कुछ नहीं कर पाए। ब्रजेश जी, UTTAR PRADESH में विपक्ष के लिए तैयारी का एक बहुत बड़ा अवसर भी है। ये चुनाव में OBC आरक्षण पर जिस तरह से सरकार को घेर रहे हैं, OBC के बीच जाकर समाजवादी पार्टी के रेम यात्रा लाएंगे, और भी पार्टियां हैं, बसपा है, कांग्रेस है, इनकी भी चल रही है यात्राएं, कांग्रेस की चल रही है, बसपा भी अपनी मीटिंग कर रही है। अब ये लोगों के लिए एक मौका मिल गया है कि 2024 के चुनाव के पहले बीजेपी पर आरक्षण विरोधी होने का आरोप लगाइए। और OBC UTTAR PRADESH में बहुत ज़्यादा तादाद में है, बावन से चौवन परसेंट वोट है उनका, तो स्वाभाविक है कि उनको अगर उनके समाज में बात जाएगी तो गुस्सा होंगे वो, और ये चूक सरकार को इसका खामियाजा भोगना पड़ेगा, ये तो बात साफ है। लेकिन सर्वदलीय बैठक हो या विशेष सत्र हो, देखिए जब सुप्रीम कोर्ट मामला चला गया तो इसमें कोई हल निकलेगा नहीं। हाँ, अखिलेश यादव को उनकी पार्टी को एक मौका मिला है कि वो यात्रा अपनी निकालें और लोगों के बीच जाएं, जागरूक करें, OBC समाज को फिर से अपने पाले में लाएं, तो ये तो उनके लिए एक बहुत बढ़िया अवसर मिल गया है। लेकिन हर अवसर को बीजेपी देखिए जानती है। अभी बीजेपी भी एक यात्रा शुरू कर देगी, आओ गांव-गांव चलेगी, वो भी वो भी कहेगी कि चलो हम ब्लॉक पे, मंडल पे हर जगह लगा देगी, नेता मंत्री विधायक उसके यात्रा निकालेंगे। फिर लखनऊ में रमाबाई मैदान में कोई बड़ी रैली भी हो जाएगी, प्रधानमंत्री भी आएंगे, उसमें ऐलान हो जाएगा। तो ये आरक्षण के बहाने वोटरों को बलगलाने में दोनों दलों की एक होड़ चलेगी, दोनों तीनों दलों की। देखिए अभी जब तक बीजेपी के पास हिंदू मुसलमान का एक बहुत बड़ा हथियार है, इतना आसानी से उसका वोट OBC भागेगा नहीं। बाकी एक मुझे जो आशंका है वो मैं आपको बताऊं कि इस OBC आरक्षण के चक्कर में हमारे दोस्त बैठे हैं राजभर की पार्टी के अरुण जी, इसमें दारा सिंह चौहान और धर्म सिंह सैनी और ओम प्रकाश राजभर, इनकी लॉटरी निकल सकती है।
जी।
ये सब हो सकता है सरकार में मंत्री बना दिए जाएं।
कैसे?
ये सब आज की तारीख में बीजेपी के लिए संजीवनी है। OBC वोटर ये थोड़ा प्रजान उनको डाले हुए हैं। बीजेपी घिर रही है, उसको इन लोगों ने राहत दी है काफी बचा के, तो हो सकता है कुछ आगे बटे मामला। देखिए आज OBC आयोग के अध्यक्ष ने कहा कि हम छह महीने में रिपोर्ट नहीं दे सकते, छह महीने में तो हमारा आयोग गठित हुआ है, कार्यकाल है
भाई पचहत्तर जिले, अगर एक जिले में तीन दिन भी औपचारिक मान लो और लगातार काम करें, कोई छुट्टी न ले, तभी दो सौ पचासी दिन लगेगा।
जी, तो स्वाभाविक है आयोग के अध्यक्ष ने कह दिया। अच्छा, आयोग कोई मशीन तो है नहीं कि हर रोज एक जिले में पहुंचेगा, वो भी काम करेगा, सरकार से तमाम सुविधाएं होंगी।
हाँ, सब पैंसठ छाछठ छाछठ साल की उम्र के लोग हैं, ठंडी भी तो इतनी है।
हाँ ब्रजेश जी, हमारे यहाँ गली मोहल्ला चौराहा पान की दुकान चाय की दुकान पे सबसे ज़्यादा चर्चा आरक्षण को लेके होती है। सब, और जहाँ सबसे ज़्यादा चर्चा होनी चाहिए संसद में, मंत्रालयों में, वहाँ नहीं होती। हमारे यहाँ गली कूचे में हर जगह होती है। बड़ी विचित्रता है, गरीब मजदूर किसान हर आदमी आज इसमें भाग ले रहा है।
जी।
अब आरक्षण को कोई पार्टी खत्म नहीं कर सकती, ना आरक्षण के खिलाफ जा सकती है। तो बीजेपी भी कैसे जाएगी, वो भी लगी है और उसके साथ मिला है। देखिए आज अरुण राजभर की भी पार्टी का सहयोग मिल रहा है और ये कह रहे हैं कि प्रमोशन में आरक्षण के खिलाफ ये लाए थे, रिट किसने कराई थी? तो भाई ये तो सबका अवसर की समानता है, कभी उनके साथ थे, आज अलग हैं, अलग अलग बातें हैं।
जी।
लेकिन ये जरूर है कि लचर पैरवी पर भी सरकार को थोड़ा ध्यान देना चाहिए। वैसे ब्रजेश जी, जब सत्ता आती है तो अपने साथ एक डर भी लाती है। सत्ता के साथ एक डर हमेशा जुड़ा होता है उसे खोने का। सत्ता जाने ना पावे इसके लिए हर कर्म करना पड़ता है। इस निकाय चुनाव ने हमारे युवाओं का बड़ा नुकसान किया, बड़ा उनका भरोसा टूटा। गली मोहल्लों में सभासदी के लिए बेचारे काफ़ी लोग चाय पानी पे काफ़ी पैसा खर्च कर रहे थे, काफ़ी पैसा खर्चा हो गया।
जी।
शाम को दवाई की व्यवस्था भी करते थे, कहीं कहीं मुर्गा व्यवस्था भी होने लगी थी। वो व्यवस्था अब टूट जाएगी अगर एक साल ये चुनाव चल चल गया तो एक निराशा।
हाँ, बड़ी मुश्किल हो गई, मतलब कैंडिडेट लंबे समय तक के लिए फंस गए। अब अगर वो नहीं कराया जो आप बता रहे हैं, क्या वो मुर्गा, तो आप मतलब कैसे हृदय सम्राट बन पाएंगे?
हाँ। हाँ, तो ये एक निराशा सी छा गई है।
फंस गए बेचारे जिनको चुनाव।
हाँ, तो ये निराशा अब देखिए आशा में तब बदलेगी जब सुप्रीम कोर्ट का कोई डिसीजन आएगा।
लागत ज्यादा आएगी चुनाव में।
हाँ, उनका काफ़ी पैसा चल बर्बाद हो गया, अब थोड़ा वो परेशान है और बर्बाद होगा कोई चीज़ तो आदमी की तकलीफ तो होगी। बहरहाल कह रहे हैं कि मैं ही भारी पड़ा जमाने पर और तीर फिर लग गया निशाने पर, और कितनी नाराज है अंधेरी रात सिर्फ एक जुगनू के टिमटिमाने पर।
जी।
तो ये जो व्यवस्था है ये हर समाज को झेलनी है, लेकिन नेताओं को इससे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता। नेताओं की सारी सुविधा वही रहेगी, आचार संहिता लग जाएगी, तमाम बवाल आ जाएगा। अभी बढ़िया मंत्री हैं, कार है, सुविधा है, चल रहा है। तो हमारे देश में एक साहित्यकार हुए उन्होंने रफ़ीक सदानी साहब अयोध्या में उन्होंने लिखा है कि पाखंडी रहा छाँव माँ और घामे मजरी हम, और जलपान करें नेता भुगतान करी हम, और भारत के किसानन के दुर्भाग्य तनी देखो, और गेहूं का धरे दिल्ली भूसा का धरी हम।
जी। अरे बहुत तगड़े हैं, बोलिए। जी, बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बहनों भाइयों, परिचर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी।